राम राम सभी साथियों को स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल LEARNOLOGY ADDA में। जैसा कि आप सभी को पता है, हम डेली शाम को 5 बजे रट्टा मार सीरीज लेकर आते हैं, जिसमें हम UP special उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम और पंचायती राज व्यवस्था के हमने प्रैक्टिस सेट बारी बारी करे। अब हम UP special के प्रैक्टिस सेट को कर रहे हैं, क्योंकि कल और परसों में यूपीपी का एग्जाम भी होना है। तो चलिए देर ना करते हुए अपने वीडियो को शुरू करते हैं और आज हमारा प्रैक्टिस सेट 93वां होने वाला है। तो देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे सबसे पहले आपको अपडेट मिल सके। तो चलिए देखते हैं आज के अपने प्रश्नों को। आज का हमारा पहला प्रश्न है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की कौन से पंचवर्षीय योजना में? ऑप्शन है पांचवी पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना, 10वीं पंचवर्षीय योजना या 11वीं पंचवर्षीय योजना में। तो हमारे सामने ऑप्शन थे चारों, हमने देखे उसे। जो 10वीं पंचवर्षीय योजना थी, इसमें उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की थी, जो कि 10.8% थी। कितनी थी? 10.8% थी 10वीं पंचवर्षीय योजना में। लिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना अवस्थित है, मतलब कहाँ पर स्थित है, किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है उन्नाव, मुरादाबाद, गाजियाबाद और बरेली। तो जो हमारा सही जवाब है वह है बरेली। बरेली में हमारा कृत्रिम रबड़ का कारखाना स्थित है और बरेली के अलावा हमारा मोदी नगर गाजियाबाद में भी कृत्रिम रबड़ कारखाना मोदी नगर में भी स्थित है। तो हम एक सी और डी दोनों ऑप्शन को सही मानेंगे। किसको? इसको सी और डी दोनों ऑप्शन को हम सही मानेंगे इस प्रश्न के हिसाब से। लेकिन यह प्रश्न यूपीपीएससी 2008 में पूछा गया था। उस समय बस बरेली में कृत्रिम रबड़ का कारखाना था, लेकिन अब गाजियाबाद में भी है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? अलीगढ़ में, गोरखपुर में, मुरादाबाद में या सहारनपुर में? तो पेपर टेक्नोलॉजी का नाम सुना होगा, OTOP one district one product में भी नाम सुना होगा, तो सहारनपुर का आपने नाम सुना होगा पेपर के लिए। तो जो पेपर है, पेपर टेक्नोलॉजी है, मेन रूप से कहाँ है? सहारनपुर में ही है। तो यहाँ पर सहारनपुर सही जवाब होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, रेणुकूट जाना जाता है। रेणुकूट एक जगह है सोनभद्र जिले में, उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है सोनभद्र, उसी में रेणुकूट है। अब रेणुकूट किस लिए प्रसिद्ध है, किस लिए जाना जाता है? तो ऑप्शन है ताप बिजली घर हेतु, इस्पात उद्योग हेतु, एल्यूमिनियम उद्योग हेतु या सीमेंट उद्योग हेतु। तो इसका सही जवाब है वह है सोनभद्र स्थित रेणुकूट एल्युमिनियम उद्योग के लिए जाना जाता है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो हमारे रेणुकूट में बॉक्साइट का उपयोग से एल्युमिनियम बनाने का कारखाना है, जो कि हिंदुस्तान एल्युमिनियम कॉरपोरेशन हिंडाल्को स्थित है। यह कारखाना यूएसए के सहयोग से स्थापित किया गया था, मतलब अमेरिका की मदद से हिंडाल्को रेणुकूट में स्थापित किया गया था। बढ़ेंगे अपने आज के अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण क्या है? इसकी निकटता। अगर कहीं भी फैक्ट्री आप लगाते हैं, आप समझिए एक छोटी फैक्ट्री लगा रहे हैं, तो आपको वहाँ क्या चाहिए? सस्ते श्रम चाहिए, कच्चे माल चाहिए, बाजार नजदीक हो, ट्रांसपोर्टेशन बचे आपका, और शक्ति के स्रोत से मतलब जो बिजली हो आपको आसानी से मिल सके। तो जो उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति फैक्ट्री लगाई गई थी वह किस कारण से लगाई गई थी? जो डी ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश के रेणुकूट में जो हिंडाल्को की फैक्ट्री लगाई गई थी उसका मूल कारण शक्ति का स्रोत था। इसका स्रोत था शक्ति का स्रोत था। हिंडाल्को को बिड़ला कंपनी द्वारा स्थापित किया गया था। तो वहां पर जो शक्ति बिजली थी, बगल में रिहंद बांध है, उस पर बिजली भी बनाई जाती है, इसी वजह से वहां पर हिंडाल्को एल्युमिनियम कंपनी खोली गई थी। चलिए देखते हैं हिंडाल्को किसके द्वारा खोली गई थी, तो बिड़ला ग्रुप के द्वारा खोली गई थी और अमेरिका की मदद से। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है। जैसे आपने सुना होगा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का नाम, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का नाम, लेकिन एक उत्तर प्रदेश में भी मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है। आप बताइए वो कहाँ पर है? लखनऊ में, कानपुर में, वाराणसी में या गाजियाबाद में? तो एक हमारा मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज जो है वह कानपुर में स्थित है, उत्तर प्रदेश के। ठीक है, चलेंगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? 1950 में, 1960 में, 1965 में या 1970 में? यह प्रश्न यूपी पीसीएस के मेंस में 2015 में पूछा गया था, तो आप समझिए कितना महत्वपूर्ण प्रश्न होगा ये। उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना वर्ष 1960 में हुई थी। कब हुई थी? वर्ष 1960 में हुई थी। प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग संबंधी कार्यों की देखरेख 1960 ईस्वी में गठित खादी ग्रामोद्योग बोर्ड द्वारा किया जाता है। बोर्ड का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे छोटे उद्योगों तथा कम पूंजी निवेश के उद्योगों को स्थापित कर अधिक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना तथा ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाना है। चलिए, तो 1960 में उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना हुई थी। इसी के साथ हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारे सामने, उत्तर प्रदेश में निर्यातोन्मुख सॉफ्टवेयर पार्क कहाँ स्थापित किए गए हैं? ऑप्शन है नोएडा और कानपुर में, कानपुर और लखनऊ में, नोएडा और आगरा में और मेरठ और गाजियाबाद में। जो यह निर्यातोन्मुख सॉफ्टवेयर पार्क जो है वह नोएडा और कानपुर में बनाया गया है। कहाँ स्थापित किया गया है? तो नोएडा और कानपुर में स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रमों को जिसके द्वारा दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है वह कौन सी संस्था है? तो ऑप्शन हमारे सामने उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम, उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम या उपयुक्त सभी हैं जो कि दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध करा सकते हैं। तो हमें बताना है इसका सही जवाब क्या है। जो इसका सही जवाब है वह उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम है, जिसकी स्थापना 1 नवंबर 1954 को हुई थी। उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम की स्थापना 1 नवंबर 1954 को हुई थी। राज्य वित्तीय निगम अधिनियम 1951 के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई थी। इनके मुख्य अंशधारी राज्य शासन तथा भारतीय औद्योगिक विकास बैंक हैं। इन्हीं के द्वारा उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रमों को दीर्घकालीन ऋण प्रोवाइड उपलब्ध कराया जाता है। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न हमारे सामने, रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग क्या है? अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप खुद सोच के देखिए कि हमारे उत्तर प्रदेश में रोजगार की दृष्टि सबसे उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग क्या है? सूती मिल, हथकरघा, चमड़ा या सीमेंट। तो आप आसानी से क्लिक कर पाएंगे। आपने अगर अपने दादी नानी को देखा होगा या कहीं भी अपने गांव में देखा होगा तो जो हथकरघा, जो हाथों से, सरपत से, किसी घास से जो भी चीजें बनाई जाती हैं या सिलाई, कढ़ाई, ये सब जो होते हैं हथकरघा उद्योग हैं। सबसे ज्यादा उद्योग उत्तर प्रदेश में यही है। हथकरघा उद्योग उत्तर प्रदेश में कृषि के बाद रोजगार उपलब्ध कराने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। प्रदेश में हथकरघा सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध केंद्र मेरठ, देवबंद, धामपुर, सिकंदराबाद, टांडा, गोरखपुर, मगहर, बाराबंकी, इटावा, अमरोहा, मऊ, मुबारकपुर आदि जगह हैं। बनारस भी है। ऐसे आप समझिए पूरे उत्तर प्रदेश के 75-75 जिलों में भी हथकरघा का काम बड़े अच्छे लेवल पर होता होगा। तो चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है हमारे सामने, औद्योगिक विकास की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक विकसित हुआ है?
तो आप आसानी से क्लिक कर पाएंगे कि पूरब वाले जो हैं कहते हैं पश्चिम वालों का विकास हो गया, हर आदमी कहता है पश्चिम वालों का विकास हो गया। क्यों हो गया यूपी वेस्ट का विकास? क्योंकि यहाँ जो हरित क्रांति जब लागू हुई 1965-66 के आसपास, उसी से इनका तेजी से विकास हुआ है। तो पश्चिमी क्षेत्र का सबसे ज्यादा विकास हुआ है। किसका विकास हुआ सबसे तेजी से? तो पश्चिमी क्षेत्र का सबसे तेजी से विकास हुआ है पूरे उत्तर प्रदेश में। बुंदेलखंड, पूर्वी और अवध अभी काफी पीछे हैं। देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र क्या है? बरेली, मुरादाबाद, सहारनपुर या मिर्जापुर। तो उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र जो है वह बरेली है। बरेली के अतिरिक्त और भी जगह हैं, लेकिन इस ऑप्शन में जो प्रमुख केंद्र है वो बरेली ही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दादरी, चुनार, चुर्क तथा डाला सभी में कारखाने हैं जो उत्पादित करते हैं। आपने इन जगहों के नाम शायद ये कस्बे हैं, जिले तो है नहीं, ये इस एक एक जिले के अंदर एक एक क्षेत्र है या तहसील बोल लीजिए, तो उन इलाकों में किसी चीज की फैक्ट्री है। तो आप तो इन्हें जानते नहीं, आपको बता दूं इन जगहों पे दादरी में, चुनार में, चुर्क में तथा डाला में सीमेंट की फैक्ट्रियां स्थापित की गई हैं। बहुत पहले से यहाँ पर सीमेंट के बहुत बड़े बड़े कारखाने हैं। उत्तर प्रदेश मिर्जापुर जिले में स्थित कजराहाट एवं रोहतास क्षेत्रों में उच्च श्रेणी का चूना पत्थर उपलब्ध है, जो सीमेंट निर्माण का मुख्य तत्व है। सोनभद्र जिले में स्थित चुर्क तथा डाला सीमेंट फैक्ट्रियां के लिए चूना पत्थर इन्हीं स्थानों से उपलब्ध होता है। कहाँ से? उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर के कजराहाट और रोहतास से। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न हमारे सामने, एशिया की सबसे बड़ी चीनी मिल उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर अवस्थित है? खतौली में, बलरामपुर में, बुलंदशहर में या नजीबाबाद में? यह प्रश्न पूछा गया था 2016 के यूपी पीसीएस के प्री में। तो इसका जो आंसर है, यह प्रश्न विवादित है। विवादित क्यों है? क्योंकि विकल्प में दिए गए चारों चीनी मिलों में से कोई भी एशिया की सबसे बड़ी चीनी मिल नहीं है। आयोग ने खतौली को माना था जब ये यूपी पीसीएस में पूछा गया था, खतौली को उसने सबसे एशिया का सबसे बड़ा माना, लेकिन वर्तमान में उत्पादन की दृष्टि से देखा जाए तो खतौली चीनी मिल उत्तर प्रदेश में ही 5वें स्थान पर है। यह प्रश्न मूल्यांकन से बाहर करने योग्य है। चीनी उद्योग उत्तर प्रदेश का परंपरागत उद्योग है, लेकिन अगर आपके सामने ऐसे प्रश्न आ जाते हैं तो आपको खतौली पर ही क्लिक करना है, क्योंकि आयोग ने यूपी पीसीएस के एग्जाम में खतौली को ही आंसर माना था। फिलहाल तो यह प्रश्न विवादित है, इसलिए इस प्रश्नों को हमें अभी इस पर ध्यान नहीं देना चाहिए। लेकिन यूपी पीसीएस प्री में जब 2015 में पूछा गया तो आयोग ने खतौली को आंसर माना था। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को।
निम्नांकित में से कौन एक उत्तर प्रदेश का परंपरागत उद्योग है? लोहा एवं उद्योग, पटसन, चमड़ा या चीनी। आपको पता है चीनी हमारे उत्तर प्रदेश का, चीनी का कटोरा उत्तर प्रदेश को कहते हैं। तो परंपरागत जो उद्योग है हमारे उत्तर प्रदेश का वह चीनी ही है। अगले प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में कृत्रिम अंग बनते हैं? गोरखपुर में, कानपुर में, सीतापुर में या प्रयागराज में? तो जो उत्तर प्रदेश में हमारा कानपुर नगर है उसमें कृत्रिम अंग का निर्माण किया जाता है। 1972 में स्थापित भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम ALIMCO Bharat सरकार का एक सार्वजनिक उपक्रम है जिसका मुख्यालय कानपुर में स्थित है। यहीं पर दिव्यांगों के लिए कृत्रिम अंग एवं अन्य सहायक उपकरण तैयार किए जाते हैं। तो कानपुर सही जवाब होगा, कृत्रिम अंग जहां पर बनते हैं हमारे उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद लुगदी, कागज और गत्ते के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? ऑप्शन है आगरा, बिजनौर, झांसी, रायबरेली। तो बिजनौर, सहारनपुर जनपद कागज, लुगदी एवं कागज के बने गत्ते के लिए प्रसिद्ध है, जबकि आगरा अपने चर्म उद्योग, पर्यटन उद्योग, रायबरेली लकड़ी के कार्य, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री तथा रेल पहिया कारखाने के लिए प्रसिद्ध है तथा झांसी जो है वह गुड्डे एवं नरम मुलायम खिलौनों के लिए प्रसिद्ध है। तो बी ऑप्शन कागज के लुगदी गत्ते के लिए प्रसिद्ध है बिजनौर और सहारनपुर। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न को देखते हैं। उत्तर प्रदेश में सुरमा उद्योग के लिए क्या कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? वाराणसी, प्रयागराज, मुरादाबाद या बरेली? जो इसका सही जवाब है UPPSC RO ARO mains में पूछा गया था, तो इसका जो सही जवाब था वह था बरेली। बरेली सुरमा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा बात करें तो ब्लैक पॉटरी उद्योग के लिए आजमगढ़ प्रसिद्ध है, कत्था उद्योग के लिए बरेली प्रसिद्ध है, बांसुरी उद्योग के लिए पीलीभीत प्रसिद्ध है, प्लाईवुड उद्योग के लिए सीतापुर, सहारनपुर, नजीबाबाद, बिजनौर प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है हमारे सामने, सूची 1 को सूची 2 के साथ मिलान कीजिए। काली मिट्टी के बर्तन कहाँ बनाए जाते हैं? क्या है मुरादाबाद में बनाए जाते हैं? क्या है सही है? तो काली मिट्टी के बर्तन निजामाबाद, बिजनौर में बनाए जाते हैं। कहाँ बनाए जाते हैं? निजामाबाद में बनाए जाते हैं। इसको हमें सही रूप से सुमेलित करना है। तो काली मिट्टी के बर्तन निजामाबाद में, चीनी मिट्टी के बर्तन के लिए हम जाएंगे खुर्जा की तरफ बुलंदशहर में, और पीतल शिल्पकृति के लिए हम जाएंगे मुरादाबाद, और शीशा शिल्पकृति के लिए मतलब चूड़ियों के लिए हम चलेंगे फिरोजाबाद की तरफ। तो ये चारों के चारों ऑप्शन मैच हो गए। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ अपने।
अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश का राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड कहाँ स्थित है? यह आज का हमारा आखिरी प्रश्न होगा। यह प्रश्न UPPSC RO ARO mains के 2017 में पूछा गया था। ऑप्शन था आगरा, कानपुर, मुरादाबाद और गाजियाबाद। जिसका सही जवाब था वह था उत्तर प्रदेश का जो राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड आगरा में स्थित है। इसकी स्थापना 1974 में की गई थी। तो आज हमने और आपने 20 प्रश्नों को देखा, याद किया, समझा। तो यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आपको लाइक करना है और कुछ भी पूछना या बताना हो, वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताया करें, जैसे हमारा मनोबल बढ़ता है और भी वीडियो बनाने का मन करता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।